Elvish Yadav को लेकर आ रही है एक बहुत बड़ी खबर सामने कि Rajasthan में Kota में जब सभी गाड़ियों की इस वक्त तलाशी हो रही थी तो उसी बीच 100 मीटर पहले elvish yadav फरार हो गए और पुलिस ने जब उन्हें पकड़ा तो उन्हें कस्टडी में लिया और नोएडा पुलिस बहुत ही जल्द उन्हें अपनी कस्टडी में लेने वाली है। सारी खबर आपको बताने से पहले जो सामने आ रही है उस खबर को बताने से पहले आपको ये जरूर बताना चाहेंगे कि इस खबर में किसी भी तरह की पुष्टि नहीं की जा सकती। जी हाँ, वेल, जो खबर है elvish yadav को लेकर वो ये कहती है कि इस वक्त Rajasthan पहुंचे थे elvish yadav, Kota में उनकी गाड़ी चल रही थी जहां पर पुलिस के सभी कर्मी तलाशी कर रहे थे गाड़ियों की इलेक्शन की वजह से। उसी बीच उन्हें एक गाड़ी ऐसी मिली जो कि Kota की नहीं थी, Rajasthan का नंबर नहीं था एक्चुअली, तो वो उस गाड़ी का पीछा करने लगे। 100 मीटर तक उस गाड़ी का पीछा किया गया और elvish yadav उस गाड़ी में मौजूद थे। उन्होंने नाम भी पूछा तो एल्विश ने अपना नाम नहीं बताया, झूठ बोल दिया। ये खबर सामने आई है, सच्चाई इसमें कुछ भी नहीं। एल्विश ने अपना नाम झूठा बोल दिया और जब उन्हें पुलिस स्टेशन लेकर जाया गया तो एल्विश का वहां पर सच खुला कि वो elvish yadav है, Bigg Boss OTT 2 winner, influencer, YouTuber. जिसके बाद नोएडा पुलिस को खबर पहुंची कि उन्हें यानी कि एल्विश को कस्टडी में लिया गया है। नोएडा पुलिस 8 से 9 बजे के करीब आ, कहा जा रहा है कि शायद Kota पहुंच जाएगी और एल्विश को अपनी कस्टडी में लेगी। लेकिन इन खबरों के पीछे एक बहुत बड़ी सच्चाई भी है और वो सच्चाई क्या है अपनी नेक्स्ट रिपोर्ट में हम आपको खुलकर उस बारे में बताएंगे। लेकिन इस खबर पर आप सभी का क्या कहना है कमेंट सेक्शन में हमें जरूर लिखिएगा। वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी ना जाए।